न रहो न निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो। ये जन्म हुआ है किस अर्थ अहो समझो जिससे ये व्यर्थ न हो, कुछ तो उपयुक्त करो मन को, न रहो न निराश करो मन को। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो बच्चों आज आप पढ़ेंगे एक नया अध्याय जिसका नाम है वृत्त यानी circle. Circle चैप्टर का कुछ बहुत कॉन्सेप्ट ज़रूरत नहीं आपको बताने की, क्योंकि आप कक्षा 10 में पहुंच चुके हैं। इसके पहले कक्षा 9 में, 8 में, 7 में, सब में हम आपको वृत्त का बेसिक पढ़ा चुके हैं। अगर बेसिक नहीं आता तो कमेंट करना, बता देंगे। यहाँ पर जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है हम वो लेके आए हैं। तो एक्सरसाइज 10.1 का क्वेश्चन करने के लिए ये तीनों बातें जरूरी हैं जो स्क्रीन पर दिख रही हैं। बेटा सबसे पहला है स्पर्श रेखा, छेदक रेखा और स्पर्श बिंदु, जिसका इंग्लिश भी लिखा गया है tangent line, secant line and point of contact. अब ध्यान से देखना, दिल से बिल्कुल समझ के, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं स्पर्श रेखा की। स्पर्श रेखा क्या होती है? इधर ए नंबर के लिए मैं फिगर बना रहा हूँ, ध्यान से देखना बेटा। देखो जब कोई circle ऐसे बना हो, ठीक है, ये circle ही बना है ना, और कोई रेखा जो इसको टच करती हुई निकले, हम्म, इसको टच करती हुई निकले, आप समझना, थोड़ा सा समझना, ये आ, ऐसे, तो ये क्या है? ये है बेटा स्पर्श रेखा। क्या है ये? स्पर्श रेखा, समझ रहे हो ना? देखो अभी सब इसमें क्लियर हो जाएगा, टेंशन मत लेना, बस थोड़ा सा रुके रहो। ये क्या है? जिसे बोलते हैं टेंजेंट लाइन है, ठीक है। इसका नाम मान लो कुछ भी हम लिख देते हैं ए बी। अब देखो इसके बारे में थोड़ा डिटेल में समझ लो, फिर आगे बढ़ेंगे। यदि किसी वृत्त में कोई भी रेखा जो वृत्त को एक ही जगह पर टच करे और सीधा निकल जाए, वो स्पर्श रेखा या टेंजेंट लाइन होती है। इसके अलावा अभी अंतर समझोगे तब समझ में आएगा, एक एक नहीं समझ में आ रहा होगा ना। आओ आगे और देखो, एक ठीक एक ठीक और देखो और देखो, आ, ये बना ना, समझना इसमें, इसमें समझना बेटा। ये भी क्या है, एक रेखा ही है जिसका नाम ए बी है। ये क्या कर रही है, इस circle को अगर आप देखो तो ये केवल बगल से टच कर रही थी, ये डायरेक्ट भोंक दे रही है, हाँ चुभ जा रही इसमें से ना, अंदर से निकल रही ना। तो बेटा इनको क्या बोलते हैं पता है? ये सीकेंट लाइन होती है। क्या होती है? सीकेंट लाइन, जिसे छेदक रेखा बोलते हैं। छेदक रेखा तुम वैसे भी समझ गए होगे, इसको ये छेद रही है। जैसे कोई आलू ले लो और आलू में अगर बगल से तुम सुई चिपका दे रहे हो तो स्पर्श रेखा है, और आलू में अगर सुई तुम भोंक दिए, चुभो दिए, तो वो छेदक रेखा हो गई, छेद गया, समझ गए? तो ये स्पर्श रेखा, ये छेदक रेखा, दोनों में अंतर समझ गए। हम्म, एक है बेटा स्पर्श बिंदु, जिसे बोलते हैं point of contact. Point of contact क्या होता भैया?
पॉइंट ऑफ कांटेक्ट क्या होता है? देखो इसमें ए बी जो है वो क्या है, स्पर्श रेखा है, लेकिन ये जहां पर टच कर रहा है, अगर इसका नाम हम पी लिख दें तो ये बिंदु जो पी है वो क्या है, स्पर्श बिंदु है। समझ गए? तो ये भी इसी में आ गया। बोलो सबको समझ में आया ना? यानी स्पर्श रेखा, स्पर्श बिंदु और छेदक रेखा सब समझ गए, जिसको इंग्लिश में tangent line, secant line and point of contact बोलते हैं। इसको लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर कोई डाउट है तो बताइए। जल्दी करिए, आगे बढ़िए, उसके बाद हम क्वेश्चन पे चलते हैं, बहुत जल्दी करें। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा कि एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं। मतलब ये है साथियों कि एक जो circle है उसमें कितने टेंजेंट हो सकते हैं। भाई अनंत हो सकते हैं ना, इनकी कोई लिमिट नहीं है, क्योंकि हम किसी भी तरफ से ऐसे इसको टच करती हुई ऐसे वृत्तें खींच सकते हैं, ऐसे खींच सकते हैं, ऐसे खींच सकते हैं, सिर्फ चार ही नहीं हो सकती, ये किनारे से ही जाएगी, याद रखना, ठीक है। तो अनंत हो सकती हैं, इनफाइनाइट हो सकती हैं, इनकी कोई लिमिट नहीं है, ये ध्यान रहे, जस्ट किनारे ही टच करती हुई जाएगी, अंदर में नहीं जानी चाहिए circle, ठीक है। तो ये अनंत हो सकती है बाबू, इनकी कोई लिमिट नहीं है। कुछ लोग कह रहे होंगे तीन चार होगी, नहीं, अनंत हो सकती है। हम ऐसे किसी भी छोर से ऐसे खींच सकते हैं, सिर्फ circle में टच होनी चाहिए बस। देखो ये दस पाँच तो मैंने खुद ही खींच दिया इतनी जल्दी, आपको दिख रहा होगा ना, हमने देखो कितनी सारी खींच दिया ना अभी इतनी जल्दी। तो अनंत हो सकती है बेटा, ठीक है। पहले का जवाब क्या होगा, अनंत होगा, इनफाइनाइट, ये चिन्ह है ना उसका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे आगे बढ़िए। दूसरा दिखाओ भाई, दूसरा दिखाओ जल्दी से। देखो साथियों, दूसरा देखने के पहले ध्यान दीजिए, हम आपको सावधान करना चाहते हैं। एयरटेल ब्रॉडबैंड इंटरनेट मैंने लगवाया था आप लोगों की क्लास के लिए, आपकी लगातार लाइव क्लासें चलती थी, सात आठ क्लासें एप्लीकेशन में और यूट्यूब पर। अगर इनकी एक बार केबल कट जाती है तो ये चार पाँच दिन तक कुछ नहीं सुनते हैं। इसलिए आपको सावधान कर रहे हैं कि आप या आपके घर परिवार में अगर कोई ब्रॉडबैंड लगवाना चाहता है, चाहे पढ़ाई के लिए बिजनेस के उद्देश्य से, तो एयरटेल का बिल्कुल ना लगवाएं, अन्यथा हमारे साढ़े ग्यारह हज़ार बर्बाद हुए हैं। अब हम इनसे संपर्क नहीं करते, हमने छोड़ दिया और आपके भी बर्बाद होंगे, ठीक है। तो इसलिए ऐसा ना करें। हमने बहुत कोशिश किया, बहुत टाइम लॉस किया इनके पीछे, कस्टमर केयर में कॉल कर कर करके ये लोग कुछ करते नहीं हैं भाई। तो अभी देखो इसमें छियासी सौ अट्ठानवे रुपये का बैलेंस है, तीन सौ पच्चीस दिन की वैलिडिटी है, स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, लेकिन हम हो गए परेशान। इसलिए आपको सावधान कर रहे हैं क्योंकि आप हमारे लिए सर्वप्रिय हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, इसके कई पार्ट हैं बेटा। स्क्रीन पर अगर आप नीचे ध्यान से देखिए तो आपको दिख रहा होगा, कह रहा कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, मतलब fill in the blanks. Hindi में लिखा है, मैं इसे इंग्लिश में भी पढ़ के सुनाऊंगा, आप लोग ध्यान से देखिएगा। फिल इन द ब्लैंक्स में क्या कह रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि a tangent to a circle intersect in dash point.
हिंदी में पढ़ लीजिए, कह रहा है किसी वृत्त को की स्पर्श रेखा उसे बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, मतलब इंटरसेक्ट करती है। जो टेंजेंट है वो एक circle को कितने बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है? भैया अभी सबसे पहले स्टार्टिंग में अगर आपने इंट्रोडक्शन देखा होगा बाबू, तो ये देखो जो टेंजेंट होती है ऐसे किनारे पे जाती है ना, ये एकदम किनारे पे होके जाती है, एक ही जगह टच करती है ना, एक ही जगह ना। तो सेकंड वाले का पहला क्या हो जाएगा बेटा, क्वेश्चन नंबर सेकंड का, हाँ क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो पहला होगा वो क्या हो जाएगा, एक बिंदु पर। इसमें क्या भरोगे, एक, ठीक है, इसमें एक भर लेना, ओके, ठीक है। तो समझ गए। इसका सेकंड पार्ट देखो, सेकंड पार्ट में क्या कह रहा भैया, सभी समझ रहे हो ना, हिंदी इंग्लिश में दोनों में बताऊंगा, टेंशन मत लेना। हिंदी में दिख रहा है, इंग्लिश में मैं पढ़ रहा हूँ, आपको क्लियर तो हो रहा है ना। चलो आगे सेकंड पार्ट वाला सुनो। कह रहा a line intersecting a circle in two point is called a फिर डैश। यानी कहने का मतलब एक बार फिर से सुन लीजिए, a line intersecting a circle in two point is called, यानी वो आ, circle जिसमें कोई लाइन दो जगह इंटरसेक्ट करे वो क्या कहलाती है भाई, सीधी सी बात है, सीकेंट कहलाती है, छेदक रेखा कहलाती है। अभी जो मैंने दूसरा चित्र दिखाया था वही है ना। यानी वृत्त के दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को क्या कहते हैं, छेदक रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, छेदक रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं, छेदक रेखा। इंग्लिश में सीकेंट कहते हैं, सीकेंट लाइन, ठीक है। इसे वन लिख देना इंग्लिश में, इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज में मैं बताऊंगा। हमारी कोशिश है UP, CBSE, Rajasthan, MP, Delhi board, कोई भी बोर्ड का बच्चा है वो हर कोई पढ़ सके, है ना। चलिए अगला, इसका थर्ड देखिए, स्क्रीन पर देखिए क्वेश्चन, दो पार्ट दिख रहे थे, तीसरा चौथा पांचवा सब देख लो अब। हम्म ठीक है, चार ही तो है ना इसमें, चलो ठीक है। अब सबसे ऊपर देखो आप, कह रहा है एक वृत्त की फिर डॉट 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 समांतर रेखाएं हो सकती हैं, मतलब एक वृत्त की भाई कितनी पैरेलल लाइन हो सकती हैं बताइए। इंग्लिश में बोल दूं, कह रहा है a circle can have dash parallel tangent at the most. हाँ यही तो है ना, बताइए एक वृत्त की कितनी समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं? समांतर स्पर्श रेखाएं, भैया इसका आप जवाब लिख लो दो। किसी भी वृत्त की दो समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं। कितनी? दो रेखाएं हो सकती हैं, दो से ज़्यादा नहीं हो सकती हैं, जो समांतर भी हो और मतलब पैरेलल भी हो और टेंजेंट भी हो, इस तरह से केवल दो रेखाएं हो सकती हैं। बना के दिखाऊं कहो तो, नहीं तो रहने दूं, कोई मतलब नहीं है। अगला पेज पलटो।
फोर नंबर वाला करवाऊं, इसका जवाब होगा टू, हिंदी में लिख लो दो। आप सबको पता है कि बताऊं भाई, एक circle खींच लो, एक ऐसे जाएगी ऐसे, आ, एक रेखा तो ये हो गई समांतर, एक ऐसे ऐसे कर सकते हो, दो हो सकती बस, ठीक है, डन। अगला चलो चौथा पार्ट। चौथा पार्ट इंग्लिश में देखिए, बोल रहा हूँ, कह रहा the common point of a tangent, the common point of a tangent to a circle and the circle is called dash. फिर से सुन लो, the common point of a tangent to a circle and the circle is called, यानी वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु। उभयनिष्ठ का मतलब होता बेटा कॉमन, ठीक है, circle और उसकी स्पर्श रेखा यानी टेंजेंट लाइन की जो कॉमन पॉइंट होगा उसे क्या बोलते हैं? अभी अभी मैंने आपको बताया था इंग्लिश में पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट ना, हाँ पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, उसे क्या बोलते हैं भाई? बोलते क्या, उसका नाम ही वही है, स्पर्श बिंदु बोलते हैं। हिंदी में लिखोगे स्पर्श बिंदु, ठीक है, इंग्लिश में लिखोगे point of contact, point of contact, okay. तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर ये दूसरा भी कंप्लीट हो गया। लिख लीजिए छात्रों, कोई भी डाउट है तो बताइए। हो गया, जल्दी करें। अगर अभी तक आपने PVR study channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि आप फ्री पढ़ सकें, घर बैठे पढ़ सकें। अगला चलते हैं बहुत जल्दी, सब्र बना के रखिएगा, एग्जाम खोपड़ी पे है, कोई टेंशन नहीं लेना है, जितना पढ़ाया जाए रिवीजन करते रहो, बस आगे बढ़ते रहो। अगला क्वेश्चन दिखाइए, तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है, जरा ध्यान से देखना बाबू। हम्म, क्या कह रहा है देख लो, पढ़ लो। कह रहा है पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के बिंदु पर स्पर्श रेखा पी क्यू केंद्र ओ से जाने वाली रेखा से बिंदु क्यू पर इस प्रकार मिलती है कि ओ क्यू बारह सेंटीमीटर है, तो पी क्यू की लंबाई ज्ञात कीजिए। ठीक है, चलिए एक फिगर ड्रा करते हैं जैसे ये बोल रहा है। पहले एक circle बनाएंगे, एक circle बनाने के बाद जैसे जैसे ये कह रहा है वैसी स्थिति में हम उसको ड्रा करेंगे। ठीक है, डोंट वरी, आ जाओ जल्दी से, आ जाओ बेटा, आ जाओ जल्दी से, बना लेते हैं, टाइम ज़्यादा नहीं है। देखिए आपके सामने मैंने चित्र बना दिया है। अब इसमें जो आपसे पूछ रहा है पी क्यू निकालना बहुत आसान है। देखो बेटा, कह रहा था त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है, मैंने लिख दिया, और इसमें ओ क्यू की दूरी भी लंबाई बारह सेंटीमीटर बोल रहा था, मैंने वो भी लिख दिया। अब इसमें तुम्हें क्या करना है, सिंपल में पाइथागोरस प्रमेय लगा देना है और पी क्यू निकाल लेना है। जैसा कि दिख रहा है ये आधार है तो घटा करके ही निकलेगा, है ना। आप क्या लिखोगे, पी क्यू का square equal O Q square minus O P square. ठीक है, यहाँ पे साइड में कर दूं मैं, लिख लीजिए पाइथागोरस की प्रमेय से।
हेडिंग सब लोग इसको ऐसे लिख लीजिए। तो देखो बेटा हमें पी क्यू निकालना है, तो ये हो जाएगा पी क्यू का स्क्वायर इक्वल ओ क्यू का स्क्वायर और माइनस ओ पी का होल स्क्वायर, ठीक है। ओ क्यू यानी ट्वेल्व का होल स्क्वायर माइनस ये फाइव का whole square, one forty four minus twenty five. इसमें किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं ना? घटा के देख लो, वन वन नाइन आएगा बेटा, ठीक है। इनको थोड़ा इधर साइड में लाके मैं हल कर लूँगा। तो पी क्यू का होल स्क्वायर इक्वल आएगा वन वन नाइन, यानी हम कह सकते हैं पी क्यू इक्वल आएगा अंडर रूट वन वन नाइन। हम यहाँ पर इसको लिख सकते हैं वन वन नाइन। अगर आप ऑप्शन देखो तो ऑप्शन नंबर डी सही है। जो क्वेश्चन आप देख रहे हो चौथा, तीसरा नंबर, इसमें डी ऑप्शन सही है, ठीक है। किसी के मन में कोई डाउट है कोई भी तो बताइए, नहीं ना? आगे बढ़ें, जल्दी लिख लीजिए बच्चों, आपका तीसरा क्वेश्चन भी हो गया। बहुत जल्दी करिए, क्वेश्चन स्क्रीन से मैं हटा देता हूँ। हो गया ना? अगर आप नहीं समझे थे तो वीडियो को थोड़ा पीछे करके लिख लीजिए। चलिए टाइम हो गया, डन। अगला क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, उस तरह से फिर ये एट टेन पॉइंट वन खत्म हो जाए। जल्दी देखिए नेक्स्ट, ये टेन पॉइंट वन का लास्ट क्वेश्चन है और बहुत आसान है बेटा। स्क्रीन पर अगर आप ध्यान से देखो ऊपर साइड में तो आपको दिख रहा होगा, कह रहा कि एक वृत्त खींचिए, मतलब एक circle आपको क्या करना है, ड्रा करना है। और पढ़ लीजिए पूरा क्या कह रहा है कि एक वृत्त खींचिए और दो एक दी गई रेखा के समांतर दो ऐसी रेखाएं खींचिए कि उनमें से एक स्पर्श रेखा हो और दूसरी छेदक रेखा हो। मतलब सिंपल सा है, थोड़ा घुमा रहा है ये। सबसे पहले इसका मतलब ये है कि हम एक circle खींच लें, जो कि मैंने खींच लिया, ठीक है बेटा। circle खींचने के बाद क्या कहता है, खींचिए और दो, दो बार रुकना, दो बोलने के बाद एक दी गई रेखा के समांतर दो ऐसी रेखाएं खींचिए। थोड़ा अजीब टाइप का लिखा है ना, तो एक कोई रेखा हम खींच लेते हैं, मान लो, मान लो हमने एक रेखा ऐसे खींच लिया। अब कह रहा कि इस दी गई रेखा के समांतर दो रेखा खींचो। इसे तो अपने से खींचना था, कुछ लोग यही तो समझ नहीं पा रहे हैं। क्वेश्चन फिर से पढ़ लो, कह रहा कि एक वृत्त खींचिए, इंग्लिश में मैं बोल देता हूं पहले तब फिर करता हूं, सुन लो इंग्लिश में। कह रहा है draw a circle and two line parallel to a given line such that one is a tangent and one is the tangent and the other is a secant to the circle. समझ में आया ना? Draw a circle and two line parallel to a given line such that one is a tangent and the other A secant to the circle. Okay, तो ये मैंने खींच लिया। अब इसके पैरेलल दो लाइन ऐसे खींची जा सकती बेटा, ऐसे ऐसे ना, कह रहा था एक स्पर्श रेखा होनी चाहिए यानी टेंजेंट और एक सिकेंट होनी चाहिए। तो इसके पैरेलल भी हो जो लाइन खींची है तो ये हो सकती है टेंजेंट, और सिकेंट भी हो तो ये हो सकती है। ओके डन, हो गया ख़त्म। इनके चाहो तो नाम भी लिख दो आप कुछ भी, या ना लिखो तब भी कोई दिक्कत नहीं है। इन रेखाओं को मैं मान लेता हूँ कि मैंने इनके नाम रख दिए हैं, क्या क्या, चलो मैंने मान लिया इनका नाम ए था, इनका नाम बी था, इनका नाम सी था। बना लीजिए, हो गया। हाँ, इसको अलग तरीके से भी कर सकते हो, इधर लाइन भी आप ऐसे भी खींच सकते थे। जो लोग कंफ्यूजन में हो बेटा देखो ऐसे भी तुम कर सकते हो इसको, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये भी सही है, ये भी सही है, ये इसमें किनारे से ही टच होती जाएगी, याद रखें, बीच में नहीं घुसनी चाहिए, कटनी नहीं चाहिए। हाँ, ये ये भी सही है, ये भी सही है, वो भी सही है, सब सही है। इस तरह से बच्चों आपका 10.1 पूरा ख़त्म हो गया, वृत्त का आपका 10.1 चैप्टर ही ख़त्म हो गया। अब हम 10.2 में कुछ क्वेश्चन है उनको करेंगे नेक्स्ट क्लास में। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बताइए। अगर अभी तक आपने PVR Study 3.0 और PVR Study Allahabad channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें और प्ले स्टोर से PVR Study app download करें और घर बैठे आराम से पढ़ सकें। अगर आपका भी मैथमेटिक्स कमज़ोर है तो हम आपके लिए एक स्पेशल कोर्स लॉन्च किए हैं अभी जल्दी में ही, बिल्कुल जीरो लेवल से मैथ सिखाने वाला। स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, नीचे दिए गए नंबरों पर कांटेक्ट करें, आप चाहें तो इसे ज्वाइन कर सकते हैं। कक्षा 10 वालों के लिए ये ऑफर पूरे 31 जनवरी तक दे दिया गया है, ठीक है। तो आप जब चाहें 31 जनवरी तक कर सकते हैं। बिल्कुल जीरो लेवल से सिखाते हैं। अगर मैथ में आपको कुछ भी नहीं आता ना, इसमें आपको कक्षा 6 की मैथ भी मिलेगी, कक्षा 7 8 की भी मिलेगी, कक्षा 5 की भी मिलेगी, सब पूरा मैथ मिलेगा एक तरफ से, वन टू ऑल। और डाउट वगैरह अलग से बताया जाएगा, है ना। अच्छा, संपर्क करिए, धन्यवाद।